हालो टेर्लर्स वेलकम तो आलाइस ब्लू मैं हूँ दीपन गोगई और आज हम बात करेंगे जिंक के पिवाट पॉइंट चापोटेनो रिजिस्टेन मार्के ट्रेंट और मार्के ब्रेंज और देखेंगे आज जिंक क्या होने बला है उसका उपर भी आम बात करेंगे कि पिवाट पॉइंट एक बेग्सम जिंक पुद पड़ प्रों к्टव ख र SURग करेंगे वाट पॉइंटltव नंफ त बिते झांधन आफं और लो मार्के होने송 टरण शने मार्के वारिजर में थर में प्र शिंट पड्र्स एक्नतल 2nd support 181.22, 3rd support 179.19 तो यहां से एक सेक्तर ही है जिन्क डेली चार्ट तो यहां पे आप जो एक 200 moving average है वहां पे एक सपोर्टिंग रेजिस्टेंट बना के फिर से market नीचे आया तो यहां से आके जो 150 है वहां से फिर से bounce बेख होके market 151, 200 moving average का resistant बना के फिर से market ब्रेक आउट करके नीचे आगिया तो यहां से देख सकता है market एक resistant line जो यहां पे एक draw करके देता हूं तो यहां से देख सकता है एक resistant, sorry supporting range मिला तो supporting range से market फिर से उपर की drop जाने का कोशिज कर रहा है यहां पे जो स्टोर्स देख है अभर बहुत अभर सोल जोन में इसको crossover हो रहा है तो यहां से market उपर जाने का थोड़ा कोशिज कर रहा है तो मुझे लगते है यहां से market थोड़ा बहुत करेक्शन देना चाहिए तो यहां पे हम देखें इसके लिए हमें फोर आवर में फोर में 200 ब्रेक आउट करके पीछे एक market retracement दिया हुआ है तो इसके लिए हमें फोर और कॉंफर्म करने ना चाहिए इसमें कि यह जो 200 moving averages को ब्रेक आउट कर पाएंगे या नहीं परेंगे अगर उसको ब्रेक आउट किया तो market feature उपर जाने क चैंसे से अगर उसको ब्रेक आउट नहीं किया तो market feature यह lower low बनाने का को सीज़ करेंगे तो अगर हम 15 मिनिट में भी देख सकते 15 मिनिट में इसमें higher high बना के जा रहा है market तो अब देख सकते है यह 15 मिनिन में एक higher high बना रहा है और साथ में 200 moving average को भी breakout किया है तो मुझे लग इसको breakout होगा या नहीं होगा क्योंकि एक बार market 200 को breakout करके फिर्चे निछे आया फिर्चे वह उपर जाने का को सीज़ कर रहा है तो अगर पोजिशन लेना है तो आप 27F205 को पोडिए आप बा मैं लेना चाहिए ठाहिए तो इसके लेना का रहा हूगा है तो अचल्ड का रहा है।